अब कॉल करने की कोई जरूरत नहीं।
This call is now being recorded.
Hello जियो से जियो से संबंधित कुछ भी पूछें। माई जियो डाउनलोड करें और हेलो जियो से बात करना।
Call recording has now ended.
तो गाइस जैसा आपकी आपने सुना यहाँ पे, आप जब कोई कॉल रिकॉर्ड करते हैं तो उसका कॉलिंग कुछ इस तरह से आपको रिकॉर्ड होने का मैसेज आता है और ये मैसेज आपकी ही तरफ नहीं, ये दोनों तरफ सुनाई पड़ते हैं। जी हाँ, जब आप कोई कॉल रिकॉर्ड करते हैं तो वो प्राइवेसी की वजह से सामने वाले को भी पता लग जाता है कि आप उसके कॉल को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि सामने वाले को पता भी नहीं चले और आप उसका कॉल भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है वीडियो को Like करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे कंटेंट आपके लिए मैं लेकर आता रहता हूँ। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा था कि आप अपने कॉल को कैसे रिकॉर्ड करें बिना किसी को पता हुए। जी हाँ, जैसे कि आप जानते हैं कॉल हैज़ बीन Recorded जो हमारा मैसेज आता है, इसको हमको कैसे डिसेबल करना है और हमारा कॉल भी रिकॉर्ड हो जाए और सामने वाले को पता भी नहीं चले। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने गूगल प्ले स्टोर से आपको करना है ट्रू कॉलर यहाँ पे डाउनलोड। तो गाइज आपको यहाँ पे ट्रू कॉलर को डाउनलोड कर लेना है और ट्रू कॉलर जब आपका डाउनलोड हो जाए उसको कुछ इस तरह से आपको ओपन करना है। मैं यहाँ ओपन करके दिखाता हूँ और यहाँ पे सारे यहाँ पे जो इतने भी इनके परमिशंस होते हैं उनको हम यहाँ पे ग्रांटेड करेंगे और यहाँ पे ट्रू कॉलर को डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देते हैं और इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पे इनके कुछ परमिशन होते हैं, यहाँ पे बैकअप का अभी यहाँ बैक कर देते हैं और परमिशन के अलाउ करके इसको बैक कर देंगे। तो कुछ इस तरह से आपका इंटरफेस खुल जाएगा और यहाँ आपको लेफ्ट, लेफ्ट में आपको थ्री टिक दिख रहा होगा और आपको इस पर क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का जो है नया ऑप्शन यहाँ पे आया हुआ है और ये ट्रू कॉलर जो है अभी नया नया इसमें ऑप्शन लेकर आया हुआ है और आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। और इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ से अगर हम किसी कॉल को रिकॉर्ड करते हैं तो वहाँ पे हमारा जो है वो रिकॉर्डिंग जो है हो जाता है। दोनों तरफ की रिकॉर्डिंग भी होगी, आपको इस तरफ की भी रिकॉर्डिंग होगी और सामने वाले की भी रिकॉर्डिंग हो जाएगा पूरा बिना कोई दिक्कत के। तो यहाँ पर क्या करना है, जो सेटअप आपको मैं बता रहा हूँ सेटअप को आपको सेटअप करना है और जैसे मैं बता रहा हूँ उसी तरह से ही आपको सेटअप करना है, नहीं तो आपको कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप हमसे कहेंगे इसमें प्रॉब्लम आ रही है। तो इसको क्या करना है, यहाँ पे सेटअप नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखिए आपको लिख रहा है तो यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे एक्सेप्ट करते हैं, यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे और इसको अलाउ पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए, और आपको अगर ट्रू कॉलर का सेटिंग चाहते हैं रिकॉर्डिंग के लिए, यहाँ पे ट्रू कॉलर सेटिंग चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आप लिख रहा है फ़ोन सेटिंग और एक्सेसिबिलिटी ट्रू कॉलर और यहाँ पे गो टू सेटिंग पे जाएंगे और आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखेगा। अब हमें यहाँ पे कर देना है इसको इनेबल। ठीक है, यहाँ पे ट्रू, ट्रू कॉलर जो है इनेबल कर देंगे। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ट्रू कॉलर अभी आपको दिखेगा नीचे तरफ, इसको कर देते हैं इनेबल। यहाँ पे देखिए ट्रू कॉलर रिकॉर्डिंग जो है ऑफ है, इसको कर देना है आपको इनेबल।
आप यहाँ पे इसको परमिशन दे देते हैं फ्रेंड्स तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। और यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं, यहाँ पे गॉट it पे क्लिक कर देते हैं। तो जब आप यहाँ पे गॉट it पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्ड अगर चाहते हैं तो आपका यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्ड हो जाएगा। आपको बिना क्लिक किए ही आपका कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगा और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि आप उसका कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो इसको अगर चाहते हैं यहाँ पे ऑटो कॉल भी रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पे आप ऑटो ऑटो कॉल को रिकॉर्ड पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे देख रहे हैं शो ऑल कर रिकॉर्ड नोटिफिकेशन, तो यहाँ पे आप अगर चाहते हैं इसको नोटिफिकेशन पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं दोनों को और यहाँ पे इसको ऑटो कॉल पे अनेबल कर देते हैं। अब हम आते हैं यहाँ पे बैक। बैक आने में फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे डायलर पैड जो है ओपन करेंगे और डायलर पैड ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट का अगर ऑप्शन दिख रहा है तो यहाँ पे आ जाना है आपको बैक। डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन को यहाँ पे आ जाना है बैक और यहाँ पे ट्रू कॉलर के सेटिंग को आपको कर देना सेट। यहाँ पे आपको फिर से फ़ोन पे सेट करना है और सेट डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके आपको बैक आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे बैक आ जाएंगे। अब जब कोई भी आप कॉल करते हैं
तो यहाँ पे हम फिर से अपने डायलर पे आते हैं और डायलर पे यहाँ पे एक डायल करेंगे 198 को और डायल करके आपको दिखाते हैं रिकॉर्डिंग होती कि नहीं। इस पर डायल करते हैं और ये देखिए आपका हमारा रिकॉर्डिंग यहाँ पे शुरू हो जाएगा और रिकॉर्डिंग देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है अब बिना सामने वाले को जाने। तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे सुनाता हूँ।
हेलो जियो से जियो से संबंधित कुछ भी पूछें। मैं जियो।
तो फ्रेंड्स आपको इस तरह से आप अपने ऑटो कॉल को रिकॉर्ड करके ऑटो कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ इसका सेव यहाँ पे फाइल भी हो जाता है और सेव फाइल होने के बाद इसको आप
और जाके आप अपने ट्रू कॉलर ऐप में उस फाइल को वहाँ पे चेक भी कर सकते हैं और उसको आप रिपीटेड करके सुन भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर ये आपको वीडियो पसंद आएगा तो हमारे चैनल को लाइक करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे टिप्स ट्रिक्स आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। फ्रेंड्स मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.